Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 16th of August 2021. तो गाइज आज है तारीख 16 अगस्त 2021 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है होंडुरस को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल और I am sure आप सभी लोगों को इसके बारे में पता चल गया होगा कि तालिबान ने काबुल के ऊपर कब्जा कर लिया है। काबुल अफगानिस्तान की कैपिटल है। यहाँ पर सभी लोगों को चिंता थी कि तालिबान जो है काबुल के ऊपर कब्जा ना करे, लेकिन ना कर पाए। लेकिन अब यहाँ पर फाइनली ये सारी चीज़ें देखने को मिल गई हैं। तालिबान का कंट्रोल पूरी तरह से अफगानिस्तान के ऊपर आ चुका है। और दूसरी चीज़, जो अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट हैं अशरफ गनी, वो कंट्री छोड़कर भाग गए। यहाँ पे अफगानिस्तान को छोड़कर ये निकल गए, अपने जितने भी फेलो सिटीजन्स थे उनको लेकर यहाँ पर ये निकल गए हैं। और उसी के साथ तालिबान जो है, जो कैपिटल है अफगानिस्तान की काबुल, वहाँ पे एंटर कर चुका है। और साथ ही साथ आप कह सकते हो अब तालिबान गवर्नमेंट आने वाली है। अब जल्द ही अनाउंस किया जाएगा अफगानिस्तान को Islamic Emirates of Afghanistan. Okay, उसके बाद यहाँ पे 9/11 अटैक के बारे में चर्चा हो रही है। जो 9/11 अटैक हुआ था 2001 के अंदर, उसके बाद से 2021 तक आप कह सकते हो ये चीज़ें थोड़ी बहुत मेंटेन रही हैं। अफगानिस्तान की सरकार वहाँ पे देखने को मिली है, बट अब फिर से तालिबान रिजीम हम लोगों को वहाँ पर देखने को मिल सकता है। और मिल क्या सकता है, अब तो यहाँ पे कंट्रोल वैसे भी पूरी तरह से तालिबान का हो ही गया है, तो हम लोग देखेंगे अब तालिबान गवर्नमेंट आएगी। और जो यूएस के जो एम्बेसी है वहाँ पर आप कह सकते हो जो यूएस के लोग हैं उनको भी बुला लिया गया फटाफट यूएस के द्वारा। इन्होंने बोला जो भी डॉक्यूमेंट्स है उनको जलाओ, उनको डिस्ट्रॉय करो और फटाफट वहाँ से निकलो, ठीक है। तो उसी तरीके से आप कह सकते हो जितने भी कंट्रीज़ के लोग हैं उन्होंने एक तरीके से सभी को बुला लिया है, क्योंकि वहाँ पे हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। यहाँ पे आप लोग ये पिक्चर देख पाओगे, हेलीकॉप्टर यहाँ पर काबुल के ऊपर से जा रहा है और यहाँ पे जो अमेरिकन नेशनल्स हैं उनको यहाँ पर ये बचा कर निकल गया है। तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं और बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो बवाल क्रिएट हो ही चुका होगा। साथ ही साथ बहुत सारे जो लोग हैं वहाँ के उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। क्यों? क्योंकि तालिब सॉरी अफगानिस्तान अब फिर से बहुत पीछे चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वैसे ही जैसे पहले बहुत सारे वॉयलेशंस वगैरह, ह्यूमन राइट वॉयलेशंस देखने को मिलते थे और भी बहुत सारे अत्याचार हो रहे हैं, वो चीज़ें फिर से बढ़ती हुई नज़र आएंगी, ऐसा बहुत सारी रिपोर्ट्स पहले भी बता चुकी हैं। तो यहाँ पे क्या हो सकता है आने वाले टाइम पर जो लोग हैं वहाँ के उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। देखो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो टॉपिक इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए बात ये अच्छी है नहीं, ठीक है। काफ़ी दुखद खबर है वहाँ के लोगों के लिए भी, जो आम लोग हैं उनको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा परेशानी होने वाली है। तो ध्यान रखना है, तालिबान जल्द ही डिक्लेयर कर दिया जाएगा as a Islamic Emirates of Taliban. अब यहाँ पर क्या है, एक चर्चा हो रही है 9/11 अटैक की, तो आगे हम इसका बारे में डिस्कशन करेंगे। एडिटोरियल सेक्शन पर ये 9/11 अटैक क्या था, फिर उसके बाद यहाँ पर किस प्रकार से अफगानिस्तान के अंदर चीज़ें बदली हैं, नाउ अब यहाँ पर वापस से चीज़ें वैसे ही होती हुई नज़र आएंगी। उसके बाद एक आर्टिकल छोटा सा है, ज़्यादा डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है। देखो जैसे मैंने बताया, बहुत सारी कंट्रीज़ जो है अपने लोगों को फटाफट बुला रही हैं अफगानिस्तान से, तो एयर इंडिया फ्लाइट भी लगभग एक सौ उनतीस लोगों को लेकर आ चुकी है काबुल से, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि वहाँ पर सिचुएशन बिल्कुल भी संभल रही नहीं है। ओके, अब यहाँ पे बात करते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कुछ स्टेटमेंट दिया है, आपको मालूम होगा कल हमने सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट किया है, तो उसी दौरान हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक स्पीच दी और बहुत कुछ वहाँ पे बोला। इन्होंने बोला जो अगले 25 साल हैं वो भारत के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भारत का विकास अगले 25 साल में और तेज़ी से बढ़ने वाला है। साथ ही साथ इन्होंने कुछ फ्रेजेस का इस्तेमाल किया जैसे सबका साथ सबका विकास, जो भी यहाँ पर चीज़ें हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या इन्होंने और भी मतलब कुछ चीज़ें बोली हैं, जैसे कि अगले जो 25 साल हैं वो भारत के लिए अमृत काल होने वाले हैं। अगर हम इंग्लिश में बात करें तो ग्लोरियस पीरियड होने वाले हैं, और यहाँ पर इसी बीच में जो है भारत अपने जितने भी गोल्स हैं उनको अचीव करने की कोशिश करेगा। साथ ही साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा ये भी बोला गया जो कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव है उसकी वजह से जितने भी लोगों की डेथ हुई है उसके लिए ऑब्वियसली बात है सभी लोगों को बहुत ज़्यादा दुख है। साथ ही साथ जो काम किया गया है डॉक्टर्स के द्वारा, नर्सेस के द्वारा, सैनिटेशन वर्कर्स के द्वारा, साइंटिस्ट के द्वारा, एंटरप्रेन्योर्स के द्वारा, तो वो आप कह सकते हो काबिल तारीफ़ है। तो इनको यहाँ पे एक तरीके से प्रेज़ किया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो एक छोटा सा ही आर्टिकल इसके साथ ही अटैच है, वो ये अटैच है कि लगभग आप कह सकते हो कि कल हमने इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया तो उसी अवसर पर 115 फुट हाई का एक तरीके से फ्लैग को इंस्टॉल किया गया है पांच स्पॉट पर, यानी कि एक तरीके से पांच जगह पर यहाँ पर आप कह सकते हो ये फ्लैग को लगाया गया है, इस फ्लैग को इंस्टॉल किया गया है। और वो जगह है कलकाजी हो गया और पथपरगंज हो गया, रानी बाग हो गया, द्वारका हो गया, तो इन सभी जगह पर ये 115 फुट हाई फ्लैग को इंस्टॉल किया गया है। और आने वाले टाइम पर यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि और भी फ्लैग्स को इंस्टॉल किया जाएगा। लगभग अगला जो रिपब्लिक डे होने वाला है तो अगले रिपब्लिक डे तक लगभग 500 जगह पर, 500 लोकेशन पर ही इतने ऊंचे फ्लैग्स लगाए जाएंगे। और इसी के साथ जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर है अरविंद केजरीवाल, इन्होंने यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया है जो कि बेहतरीन स्टेटमेंट है कि जब भी हम लोग तिरंगा ट्राई कलर को देखते हैं हमारे अंदर गूस बम्स आ जाते हैं, जो हमारा हार्ट है वो लव और प्राइड से भर जाता है। और यहाँ पर तिरंगा का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस देखने को मिलेगा हमारे डेली लाइफ के अंदर। तो यहाँ पर ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो इसके बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। पहले हम लोग इस वाले आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। ये आर्टिकल और आज का देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, आज का आर्टिकल ऑफ द डे है पूरे न्यूज़पेपर का। उसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट आर्टिकल वो मैंने अभी आपको बताया अफगानिस्तान वाला, ठीक है। तो ये दो आर्टिकल तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस आर्टिकल में क्या क्या चीज़ें हैं आगे हम डिस्कस करेंगे, इसमें बहुत सारी चीज़ें, ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम क्या है, ये सब कुछ हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो अभी क्या है, आपको मालूम होगा हाल ही में एक चर्चा हुई थी कि जो भी यहाँ पर सियाचिन ग्लेशियर है वहाँ पे जो डिसेबल पर्सन है, जो पर्सन एज अ डिसेबल हैं, वो जर्नी करेंगे सियाचिन ग्लेशियर की, सियाचिन ग्लेशियर तक ये टॉप तक जाएंगे, उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, ट्रेनिंग देने के बाद वो लोग सियाचिन ग्लेशियर तक यहाँ पे चढ़ने वाले थे, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। तो एक तरीके से ये चीज़ें स्टार्ट हो चुकी हैं। आप कह सकते हो जो टीम है लोगों की, जो डिसेबल पर्सन है, उन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट कर दी है सियाचिन ग्लेशियर की तरफ, तो आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद ये जो टीम है पीपल की, ये डिसेबल पर्सन है, आपको इसके बारे में भी ध्यान रखना है। और इन्होंने ट्रैक करना शुरू किया ऑन इंडिपेंडेंस डे, मतलब कल के दिन इसकी शुरुआत हो चुकी है। अब ये आने वाले टाइम पर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट होने वाला है कि बहुत सारे लोग डिसेबल के साथ यहाँ पे एक हाईएस्ट बैटल फील्ड तक पहुँच चुके हैं। Highest battle field in the world बोला जाता है सियाचिन ग्लेशियर को, तो वहाँ तक ये डिसेबल पर्सन पहुँच चुके हैं। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें होते ही बहुत ज़्यादा काबिल तारीफ़, प्लस जो है एक वर्ल्ड रिकॉर्ड से यहाँ पे सेट हो जाने वाला है। तो अब इस आर्टिकल के अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, इसको हम लोग नोट्स फॉर्म में डिस्कस करेंगे। तो स्क्रीन पर नीचे की साइड आप लोग को ये नज़र आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम क्या है, क्योंकि ये जितनी भी चीज़ें हो रही हैं ना, ये ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम के अंडर में ही हो रही हैं। और इन चीज़ों को करवाने वाला कौन है, वो है टीम क्लॉ। तो यहाँ पे आपको अब, अब ध्यान रखना है, ये आर्टिकल आपका GS paper two issues related to disable से ये लिंक हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं आपको बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट बताऊंगा, जैसे कि ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम के साथ साथ जो डिसेबल का इशू है भारत के अंदर वो कहाँ तक है, इसको भी हम देखेंगे। तो न्यूज़ में क्यों था ये हाल ही वाला मैं आपको बता रहा हूँ। रिसेंटली जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उन्होंने एक तरीके से यहाँ पे जो टीम क्लॉ है इसका इस्तेमाल करके क्या बोला कि एक टीम ऑफ पीपल को आप ट्रेन करो, उनको लीड करो और वो सियाचिन ग्लेशियर तक जाएंगे और एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट करेंगे कि जो लार्जेस्ट टीम ऑफ पीपल है, डिसेबल पर्सन जो है, मैं आपको डिसेबल वर्ड इसमें यूज़ कर रहा हूँ, आपको ध्यान देना है, जो डिसेबल पर्सन है उन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट कर दिया है। ऐसी हम लोग आने वाले टाइम पर चीज़ें देखने को मिलेंगी। अब क्या है यहाँ पर ये सारी चीज़ें हो रही हैं as a part of operation blue freedom triple world record के अंडर यहाँ पर देखने को यह मिल रहा है। अब इसको ट्रिपल वर्ल्ड रिकॉर्ड क्यों बोला गया है, क्योंकि यहाँ पर ये तीन चीज़ों पर फोकस किया जाता है, यानी कि वर्ल्ड रिकॉर्ड की सीरीज़ है, ठीक है, जिसको एक तरीके से अब 2021 के अंदर शुरुआत करी गई है। इसके अंदर जो डिसेबल पर्सन है वो ग्रेट हाइट तक पहुंचेंगे, चाहे वो लैंड हो, एयर हो या फिर अंडर वाटर हो। तो आपको ध्यान रखना है लैंड, एयर, अंडर वाटर, इन तीनों ही चीज़ों के अंदर यहाँ पर ये एक अचीवमेंट हासिल करने वाले हैं। इस वजह से इसको ट्रिपल वर्ल्ड रिकॉर्ड बोला गया है। अब बात करते हैं इसके कुछ की पॉइंट्स की। तो यहाँ पे ये एक्सपीडिशन क्या होने वाला है, देखो शुरुआत में क्या है, लगभग 20 लोगों को जो डिसेबल पर्सन होंगे उनको सेलेक्ट किया जाएगा, उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, जो कि हो चुका होगा ये सब काम, ठीक है, क्योंकि अभी तो जर्नी स्टार्ट हो चुकी है कल। तो 20 लोगों को सेलेक्ट किया गया है, जो भी डिसेबल है उनको ट्रेनिंग दी गई है। फिर उसका फाइनली यहाँ पर सेलेक्ट किया गया है छः लोगों को। जो फाइनल एक्सपीडिशन टीम होगी उसके अंदर छः लोग मिनिमम होंगे जो डिसेबल होंगे, साथ ही साथ जो कि ट्रैक करेंगे सियाचिन ग्लेशियर को। सियाचिन ग्लेशियर के बिल्कुल बेस कैंप से ऊपर कुमार पोस्ट तक जाएंगे, ठीक है, जो बेस कैंप है सियाचिन ग्लेशियर का और ऊपर कुमार पोस्ट यहाँ तक जाएंगे। कुमार पोस्ट की पता है हाइट कितनी है, लगभग ये कुमार पोस्ट 15,632 फीट की ऊंचाई पर है। तो यहाँ तक ये डिसेबल पर्सन जाने वाले हैं, इसी के साथ एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट करने वाले हैं।
नाउ यहाँ पे जो चीज़ों को चलाने वाला टीम क्लॉ है, ये क्या है, इसके बारे में डिस्कशन होगा। साथ ही साथ ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम क्या है, इसको मैं आपको बताता हूँ। Operation blue freedom I hope आप समझ गए होंगे, ये जो चीज़ें चल रही हैं ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम का ही पार्ट है। अब जो टीम क्लॉ है, क्लॉ की फुल फॉर्म है कॉन्क्वेर लैंड एयर वाटर, ठीक है। तो लैंड एयर वाटर को लेकर यहाँ पे चर्चा हो रही है। एक तरीके से एक टीम है जो कि इस टीम के अंदर ex Indian special force commandos हैं और ये कमांडोज हाईली ट्रेन कमांडोज हैं, ठीक है। ये कमांडोज कहीं ना कहीं India, Indian army para commandos के अंदर से आते हैं या फिर नेवी मैरीन कमांडोज के, इनको मार्कोस बोला जाता है। आपको ध्यान है, ध्यान रखना है, मार्कोस बोला जाता है। मार्कोस हाईली ट्रेंड कमांडोज होते हैं। यहाँ पे आप कह सकते हो इनकी स्किल्स कुछ अल्टीमेट लेवल पर होती है, इनको सब कुछ आता है, sky diving, scuba diving, mountaineering, ठीक है, इमरजेंसी मेडिकल रिस्पॉन्स के तौर पर भी आप कह सकते हो इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो मतलब ये एक मल्टी टैलेंटेड लोग हैं। उसके बाद जो ये इनिशिएटिव है ना, ये एक तरीके से किसके द्वारा लिया गया है, पूरा इनिशिएटिव तो आपको ध्यान रखना है। इस इनिशिएटिव को चलाया गया है हमारे एक मेजर विवेक जेकॉब साहब हैं, इनके द्वारा, एक पैरा स्पेशल फोर्स ऑफिसर हैं ये। अब बात करते हैं ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम की। ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम एक तरीके से एक सोशल इम्पैक्ट वेंचर है, ठीक है। यहाँ पर इसका मेन मकसद यही है, जो डिसेबल पर्सन है उनको रिहेबिलेट करना, उनको एक तरीके से वापस से रिफ्रेश करना, और डिसेबल पर्सन जो है ऐसा काम करके दिखाएंगे तो लोगों के अंदर जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पर हिम्मत से जाकर निकल कर आएगी। और साथ ही साथ आप कह सकते हो जो पीपल विद डिसेबिलिटी हैं, इनकी डिग्निटी, फ्रीडम और एबिलिटी को वापस से रिक्रिएट करना कि हाँ इनके अंदर क्षमता है और ये लोग क्या कुछ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इनका फोकस मेन यही रहने वाला है कि एक तरीके से जो लार्ज पीपल आपको देखने को, जो पीपल हैं बहुत सारे डिसेबल पर्सन, ठीक है, इनके लिए एक तरीके से जो भी एम्प्लॉयमेंट सोल्यूशन है वो लेकर आया जाए, तो ये इस चीज़ के ऊपर यहाँ पर काम करता है, इसके ऊपर मेन फोकस रहता है। अब यहाँ पर इस ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम को लॉन्च किया गया था साल 2019 में टीम क्लॉ के द्वारा। क्लॉ क्या है मैंने आपको बता दिया, conquer law land air and water. तो ये जो टीम क्लॉ है एक तरीके से यहाँ पे प्रोसेसिंग में है कि यहाँ पर बहुत सारे सेंटर्स को सेटअप किए जाएंगे, दुनिया भर में सेंटर्स लगाए जाएंगे जहाँ पर स्पेशल फोर्सेज जो वेटरन्स होंगे, पीपल विद डिसेबिलिटी होंगे, ये आपस में मिलकर इसी प्रकार के काम करेंगे। इससे बहुत ज़्यादा यहाँ पर मतलब कह सकते हो डिसेबल पर्सन के अंदर उत्साह आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर डिसेबल पर्सन को ही नहीं, साथ ही साथ जो नॉन डिसेबल पर्सन है उनको भी इंक्लूड किया जाएगा। अब आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये तो हमने ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम और ये जो एक्सपीडिशन है इसके बारे में सब कुछ कवर कर लिया है। अब ये कल से जर्नी स्टार्ट हो चुकी है, धीरे धीरे न्यूज़ में आती रहेगी, हम लोग इसको कवर अप करते रहेंगे। अब इंपॉर्टेंट क्या है, अब एक और चीज़ यहाँ पे मैंने टॉपिक ऐड कर दिया है, वो डिसेबिलिटी की प्रॉब्लम क्या है भारत के अंदर उसको लेकर, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो डिसेबिलिटीज़ हैं एक अम्ब्रेला टर्म है, यानी कि एक छोटा सा टर्म नहीं है। देखो डिसेबल, जो डिसेबिलिटी है वो कई टाइप की हो सकती है, impairment, activity limitation, participation restrictions, ये सब हो सकता है, यानी अपाहिजपना, ठीक है, जो आप कह सकते हो अपाहिज लोग होते हैं, इनमें बहुत अलग अलग तरीके की यहाँ पर ये डिसेबिलिटीज़ हो जाती हैं। इम्पेयरमेंट एक प्रॉब्लम है बॉडी फंक्शन के अंदर, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है बॉडी सही से वर्क नहीं कर पाती तो उसको हम लोग इम्पेयरमेंट बोलते हैं।
उसके बाद जो एक्टिविटी लिमिटेशन है, मतलब कि बॉडी कुछ ज़्यादा हद तक यहाँ पर डिसेबल है कि मतलब कुछ एक्टिविटीज़ वगैरह वो बॉडी बहुत लिमिटेड वे में कर पाती है। उसके बाद पार्टिसिपेशन रिस्ट्रिक्शन भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि बहुत सारे इंडिविजुअल्स के द्वारा यहाँ पे फेस की जाती है, ठीक है, कि वो लोग यहाँ पर एक तरीके से किसी चीज़ के अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ऐसी यहाँ पर डिसेबिलिटी देखने को मिलती है। अब उसके बाद आपको मालूम होगा 2011 के अंदर सेंसस हुआ था, तो इस सेंसस के अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया के अंदर जितनी भी पॉपुलेशन है, लगभग 121 करोड़ पॉपुलेशन का जो भी सेंसस हुआ था, तो उस पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग पता यह चला 2.68 करोड़ पर्सन जो है वो डिसेबल हैं। मतलब हमारी जितनी भी जनसंख्या है उसकी 2.21% लोग यहाँ पर डिसेबिलिटी से जूझ रहे हैं। इनके अंदर पे अगर हम लोग बात करें इस 2.68 करोड़ में से मेल और फीमेल कितनी है, तो 1.5 करोड़ मेल्स हैं और 1.18 करोड़ फीमेल्स आपको देखने को मिल जाएंगी। और आपको ध्यान रखना है उसका जो ज़्यादातर डिसेबल पॉपुलेशन है वो रूरल एरियाज़ के अंदर रहती हुई नजर आएगी आपको। दुनिया भर में लगभग 1 बिलियन पीपल हैं डिसेबल हैं, जो कि आपको ध्यान रखना है। मतलब दुनिया भर की जो पॉपुलेशन है उसके 15% लोग आपको देखने को मिलेंगे जो कि आ, मतलब डिसेबिलिटी से जूझ रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। फिर उसी के बाद यहाँ पर इनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल जाती हैं, स्किल इतनी अच्छी डेवलप नहीं कर पाते हैं, ठीक है, एक तरीके से एक सूटेबल एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पाता है, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। तो कहीं ना कहीं ये वर्क जो है उनका उत्साह बढ़ाता हुआ नज़र आने वाला है। I hope आपको ये आर्टिकल क्लियर हो गया होगा। मतलब ये आर्टिकल आज का बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त आर्टिकल था। अब बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल के बारे में। तो ऊपर आपको एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिल जाएगा, सीजीआई रूल्स बोला जा रहा है एक तरीके से जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है हमारे एन वी रमना साहब, तो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला सॉरी स्टेट फॉर अफेयर्स। अब यहाँ पर क्या है, जो भी हमारी लॉ मेकिंग है, अब लॉ मेकिंग मतलब जितने भी कानून है, ठीक है, उसके अंदर आपको बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिल जाएंगी। और इससे क्या होता है, जो बहुत सारे सिटीजन्स हैं उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। अब क्या है, जब यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो भी लॉज है हमारे उसके अंदर एम्बिग्यूटी होगी, इससे जो है आप कह सकते हो लिटिगेशन क्रिएट होता है। अब इनका मतलब क्या है, जो भी लॉज है हमारे उनके अंदर अनिश्चितता अनिश्चितता है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं इन एग्जैक्टनेस, मतलब इतनी एग्जैक्टनेस है ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर अनिश्चितना अनिश्चितनानेस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाती है, तो आपको इसी के बारे में ध्यान रखना है। तो एक तरीके से एग्जैक्टनेस इतनी है नहीं, एग्जैक्टली हमारे लॉ कोई चीज़ डिफाइन कर नहीं रहे हैं, लॉज बहुत सारे हैं, हर चीज़ के लिए बहुत सारे लॉज हैं, तो वो कहीं ना कहीं सिटीजन्स के लिए इनकन्वीनियंस है, सिटीजन्स के लिए कहीं ना कहीं ये दिक्कत देखने को मिल जाते हैं। उसी की चक्कर में जो हमारा सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन हुआ है, उसी में वहीं पर हमारे जो चीफ जस्टिस इंडिया हैं एन वी रमना साहब, इन्होंने एक तरीके से रूल्स किया है, वो है सॉरी स्टेट ऑफ अफेयर करके, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, तो यहाँ पर एक तरीके से क्षमा याचना करना, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। छोटा सा आर्टिकल है बट अभी इतना कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, जो भी यहाँ पर इसके बारे में डिटेल्स आएंगी वो आगे हम लोग डिस्कस करते रहेंगे। और जो भी आर्टिकल की डिटेल कुछ ज़्यादा डिटेल निकल कर आती है वो मैं डिस्कस तो करता ही हूँ, साथ ही साथ Daily Current Affairs के अंदर भी डिस्कशन करता हूँ। अभी कुछ इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे आर्टिकल के अंदर नहीं है तो हम लोग इसको स्किप भी कर सकते हैं, जब आएगा इंपॉर्टेंट तो हम लोग इसको कवर करेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ।
नाउ यहाँ पे एक आर्टिकल दे रखा है, we won't back off from Mekedatu. अब ऐसा स्टेटमेंट दिया गया है बोम्मई साहब के द्वारा। अब आपको मालूम होगा हाल ही में ये सेलेक्ट इलेक्ट हुए हैं जो चीफ मिनिस्टर हैं बसवराज बोम्मई साहब। इन्होंने संडे में कर्नाटका एक तरीके से बोला कर्नाटका जो है मेकादुतु प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करेगा। देखो ये जो मेकादुतु प्रोजेक्ट है ना, एक डैम प्रोजेक्ट है, इसको लेकर बहुत ज़्यादा विवाद चलता है कर्नाटका और तमिलनाडु को लेकर, ठीक है। तमिलनाडु सुप्रीम कोर्ट ही पहुंच गया था। अभी मैं आपको विवाद समझाऊंगा, पहले हम लोग इसको समझते हैं। तो ये मेकादुतु प्रोजेक्ट सही से इंप्लीमेंट ही नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे कर्नाटका सरकार ने अब बोल दिया है कि कर्नाटका बिल्कुल इंप्लीमेंट करेगा इस ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट को, चाहे कोई भी नेबरिंग स्टेट हो, कोई चाहे वो तमिलनाडु हो, चाहे कोई सा भी स्टेट हो, अगर कोई अपोजिशन करेगा वो करता रहे, अपोज करता रहे, यहाँ पे कर्नाटका इस प्रोजेक्ट को लगाने वाला है, इसको इम्प्लीमेंट करने वाला है, ठीक है। ऐसी चीज़ें यहाँ पर जो चीफ मिनिस्टर हैं वहाँ के बसवराज बोम्मई साहब, इनके द्वारा बताया गया है। और उन्होंने एक तरीके से इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट करने के बाद ये सारी चीज़ें बोली हैं कि हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे मेकादुतु प्रोजेक्ट को, जो भी स्टेट्स हैं, नेबरिंग स्टेट्स हैं, जो कर रहे हैं, अपोजिशन कर रहे हैं, अपोज कर रहे हैं, वो करते रहें, ठीक है। अब हम लोग इसको समझते हैं क्या है ये। तो जो मेकादुतु प्रोजेक्ट है यह रिवर कावेरी के ऊपर बन रहा है, आपको ध्यान रखना है। ये आर्टिकल आपका GS paper one plus GS paper two दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बहुत सारे टॉपिक्स आते हैं, for example water resource, inter state relation, dispute redressal mechanism, tribunals, cooperative federalism, ये सारे टॉपिक आपके UPSC सिलेबस के अंदर है, तो वहाँ से आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो। बात करते हैं मेकादुतु प्रोजेक्ट की, तो ये लगभग 9000 करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट है। इसका मेन मकसद ये है स्टोर करना, सप्लाई करना वाटर को। अब ये जो स्टोर सप्लाई किया जाएगा पानी को, वो किस पर्पज़ के लिए किया जाएगा, वो ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए किया जाएगा। आपको ध्यान रखना है किसके लिए, बेंगलुरु सिटी के लिए। और लगभग 4000 मेगावाट का जो पावर है वो भी यहाँ पर एक तरीके से जनरेट करने की बात करी जाएगी। जब यह प्रोजेक्ट बनाया जाएगा, पानी को स्टोर किया जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ से पावर भी जनरेट करी जाएगी। तो लगभग 4000 मेगावाट का पावर जनरेट करने की चर्चा हुई है। अब यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को अप्रूव पहली बार किया गया किसके द्वारा, कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया गया साल 2017 में। इसको कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट को अप्रूवल भी मिल चुका था। इन्होंने अप्रूवल लेना था पहले किससे, M O E F C C से, मतलब ministry of water resource, sorry ministry of environment forest and climate change से इनको एक अप्रूवल लेना था और वो अप्रूवल इनको मिल चुका था। अब क्या है, यहाँ पर चीज़ें इंप्लीमेंट ही नहीं हो पाई आने वाले टाइम पर। क्यों? क्योंकि 2018 के अंदर क्या होता है, 2017 के अंदर अप्रूवल मिला, 2018 के अंदर तमिलनाडु पहुंच जाता है सुप्रीम कोर्ट। तमिलनाडु कहता है देखो इस प्रोजेक्ट के हम बिल्कुल अगेंस्ट हैं और यहाँ पर क्या होगा, ये जो वाटर का फ्लो है इसको कहीं ना कहीं ये वाटर का फ्लो अफेक्ट करेगा ये प्रोजेक्ट, ठीक है। तो तमिलनाडु तक यहाँ पर पानी सही से पहुँचेगा नहीं, तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर तमिलनाडु के द्वारा ये चीज़ें उठाई गई थी। फिर उसके बाद से ये विवाद चलता रहा और आज तक ये प्रोजेक्ट सही से इंप्लीमेंट ही नहीं हो पाया है। तो यहाँ पर उसी चीज़ को लेकर कहना है कि अब यहाँ पर कर्नाटका जो है वो इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने वाला है। मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ, आप लोग ये वाला मैप देख रहे होंगे, यहाँ पे पूरा इंडिया का मैप है। नीचे की साइड आप देखोगे तो ऊपर यह वाला एरिया जो है कर्नाटका देखने को मिल जाएगा, नीचे वाला तमिलनाडु देखने को मिल जाएगा। तो कर्नाटका में यहाँ पर जो है ये मेकादुतु प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है। अब इससे यहाँ पर तमिलनाडु सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा, तमिलनाडु ने बोला कि ये जो प्रोजेक्ट लगेगा इससे जो वाटर फ्लो है तमिलनाडु के अंदर ये कहीं ना कहीं अफेक्ट होगा, तो यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को नहीं लगना चाहिए। तो अब यहाँ पर कर्नाटका का बोल रहा है कि चाहे कोई सा भी स्टेट हो, चाहे वो तमिलनाडु हो, चाहे कोई भी अपोज करते रहें, यहाँ पर ये प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने वाले हैं। ओके, यह है सिंपल सा फंडा। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ।
यहाँ पे आता है अगला आर्टिकल। देखो चर्चा हो रही है तालिबान ने इतनी तेज़ी से टेक ओवर किया है कि इंडियन ऑफिशियल्स के लिए सभी के लिए सरप्राइजिंग है। यहाँ पर इंडियन ऑफिशियल्स ने यही बात रखी है कि तालिबान का जो टेक ओवर है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से किया गया है। और मतलब अभी तो यहाँ पे चर्चा ये हो रही थी कि नब्बे दिन लगने वाले हैं, दो हफ्ते लगने वाले हैं, कि इसके इतने टाइम बाद जो है तालिबान काबुल तक पहुँचेगा, तब उसके बाद वहाँ पर कब्जा करेगा। लेकिन बहुत तेज़ी से कब्जा कर लिया गया है। उसी के बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, एग्जाम के लिए यहाँ पर कुछ नहीं देखने को मिलेगा। बट यहाँ पर यही एक तरीके से एक स्टेटमेंट दिया गया है जो कि कोई मायने रखता नहीं है। फिलहाल यहाँ पर यह चीज़ तो इंपॉर्टेंट है कि हाँ तालिबान का टेक ओवर बहुत तेज़ी से हुआ है और अचानक से आप कह सकते हो यहाँ पर पूरे अफगानिस्तान के ऊपर यहाँ पे कब्जा देखने को मिल गया है। उसके बाद एक आर्टिकल आता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका जो जो भी डेटा है वो नोट डाउन करके रख लेना, क्योंकि एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से जीएस पेपर थ्री में काफ़ी हद तक यहाँ पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। आप इस डेटा का इस्तेमाल कर सकते हो। और डेटा में ये बताया गया लगभग 6808 डेथ हुई है रेन के कारण, यानी बारिश के कारण, और लगभग साइक्लोन्स के कारण। ठीक है, तो बारिश और साइक्लोन की वजह से 6808 डेथ हुई है पिछले तीन सालों के अंदर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। और इन सब के अंदर, ये डेथ के अंदर कौन सा स्टेट टॉप करता है, तो वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल जब बिल्कुल टॉप पर करता है, वेस्ट बंगाल के अंदर लगभग आप कह सकते हो एक हज़ार के आसपास डेथ हुई है फ्लैश फ्लड के कारण और लैंडस्लाइड की वजह से। ओके, और यहाँ पे आप कह सकते हो कि ये वही चीज़ें बताई गई कि लगभग सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड पीपल की जान जा चुकी है पिछले तीन सालों के अंदर हमारे कंट्री के अंदर। और ये सब हुआ है हाइड्रोमेट्रोलॉजिकल कैलेमिटीज़ की वजह से। और ये कैलेमिटीज़ क्या होती हैं, जैसे कि बाढ़ आ जाना, लैंडस्लाइड हो जाना, साइक्लोन्स आ जाना, इन सब चीज़ों की वजह से। और वेस्ट बंगाल के अंदर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट डेथ रिकॉर्ड करी गई है इन सभी स्टेट्स के अंदर अगर हम लोग कंपेयर करें तो। उसके बाद यहाँ पे पता ये चलता है 6808 डेथ में से 2400 तो डेथ हुई थी दो हज़ार अठारह उन्नीस के अंदर, और 2422 डेथ हुई थी 2019-20 के अंदर, उन्नीस सौ छियासी डेथ हुई थी 2020-21 के अंदर। और वेस्ट बंगाल का यहाँ पे कुछ डेटा दे रखा है जो कि यहाँ पे इतना खास नहीं है, बट यहाँ पे ओवरऑल डेटा आप लोग ध्यान रखना, मतलब ये भी कुछ डेटा पे इतना फोकस मत करना, बट ये है कि एग्जैक्ट जो नंबर है 6808, ये ये आप दो ध्यान रख सकते हो या फिर 6800 तक ध्यान रख सकते हो कि यहाँ पर इतनी डेथ हुई है। उसके बाद यहाँ पर ये सब चीज़ें पता कैसे चली हैं, तो हमारी मिनिस्ट्री ने ये सारी चीज़ें बताई हैं कि देखो इन सब चीज़ों की वजह से, जैसे कि जो भी हैजार्ड हैं, फ्लड हो गया, क्लाउड बर्स्ट हो गया, लैंडस्लाइड हो गया, इनकी वजह से ये सिचुएशन क्रिएट हुई है। और वेस्ट बंगाल सबसे ज़्यादा दिक्कत झेलने वाली जगह देखने को मिली है। और वहाँ पे आपको मालूम होगा अभी हाल ही में बहुत सारे साइक्लोन्स देखने को मिले, लगातार हमें एक महीने में दो साइक्लोन्स देखने को मिले, फिर पिछले साल भी बहुत सारे साइक्लोन्स आए थे, उनकी वजह से बहुत सारी डेथ हुई है। वेस्ट बंगाल के अलावा और कौन सा स्टेट आता है जो कि बुरी तरह से अफेक्टेड है, वह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के अंदर लगभग आठ सौ तैंतीस डेथ हुई हैं इन सब चीज़ों के कारण। और केरला आता है फिर उसके बाद केरला के अंदर भी लगभग 708 डेथ हुई हैं बिल्कुल इन्हीं चीज़ सब चीज़ों के कारण, तो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद और क्या बोला गया इन सब स्टेट्स के रिगार्डिंग, अगर हम बात करें इन सब स्टेट्स के अलावा भी और कौन कौन से स्टेट्स हैं जो कि बुरी तरह से बेहाल हुए इन सब चीज़ों की वजह से, तो वो महाराष्ट्र हो गया, असम हो गया, ठीक है, ओडिशा हो गया, तो ये सभी स्टेट्स भी काफ़ी बुरी तरह से अफेक्टेड हैं। अब यहाँ पे बोला गया है फंड एलोकेशन के बारे में, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए बहुत सारा फंड भी एलोकेट किया गया है कि हाँ इन चीज़ों को एक तरीके से आप कह सकते हो कि सॉल्व किया जाए। तो यहाँ पे आप कह सकते हो करोड़ों रुपए महाराष्ट्र के लिए, करोड़ों रुपए यहाँ पे उत्तर प्रदेश के अंदर यहाँ पर ये फंड एलोकेट करे गए हैं ताकि एक तरीके से जो भी डिजास्टर आया है उन डिजास्टर को टैकल किया जा सके। उसके बाद बोला गया है इन सब के पीछे जो साइक्लोन है ना, साइक्लोन भी एक बहुत बड़ा कारण है। अगर हम लोग बात करें साल 2019 में एक बहुत तगड़ा साइक्लोन आया था मई के महीने में, फानी साइक्लोन आपको मालूम होगा। फिर नवंबर 2019 में बुलबुल, फिर मई 2020 में अम्फान, फिर मई 2021 में यास, ठीक है। ये साइक्लोन तो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव थे, इनकी वजह से भी ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, डेटा आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा स्टोर करके रख सकते हो साइड में। आगे बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे एक देखो छोटा सा आर्टिकल है, ज़्यादा कुछ नहीं होगा, लेकिन फिर मैं आपको बताना चाहूँगा छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है जो कि जो एडिटोरियल सेक्शन पर वो बहुत सारे आर्टिकल लंबे लंबे आर्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाती है, तो हम लोग थोड़ा सा बेस क्लियर करते हुए चलेंगे डेली बेसिस पर। यहाँ पे जो है जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा साहब, इनके द्वारा कहना है जो जंगल राज था वो हो चुका है ख़त्म। अब यहाँ पर इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट करते हुए ये सारी चीज़ें बोली गई हैं और एक तरीके से अब जंगल राज है नहीं, और अब क्या है जो एक तरीके से जम्मू एंड कश्मीर के अंदर आप देख पाओगे काफ़ी हद तक पीस मेंटेन किया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे बोला गया कि इनके द्वारा ये बोला गया कि आज के टाइम पर violence free successful district development council बन चुके हैं, इनके इलेक्शन हो चुके हैं साल 2020 के अंदर। उसका यहाँ पे धीरे धीरे पीसफुल की तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। साथ ही साथ इन्होंने तारीफ़ करी जो अगस्त पाँच 2019 के अंदर एक स्टेप उठाया गया था, आप समझ गए होंगे हाँ पाँच अगस्त 2019 को क्या स्टेप उठाया गया था। आर्टिकल 370 35 ए को एब्रोगेट किया गया था, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस हटाया गया, उनको यूनियन टेरिटरीज बनाया गया, तो वो स्टेप काफ़ी बेहतर था, काफ़ी अच्छा स्टेप था, ऐसा यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर का कहना है। साथ ही साथ इन्होंने यहाँ पर प्रेज किया है जो प्राइम मिनिस्टर ने बोला था, मैंने आपको बताया पेज नंबर वन पे कि प्राइम मिनिस्टर ने कल इंडिपेंडेंस डे पर एक स्टेटमेंट दी है। वो स्टेटमेंट यह है कि आने वाले 25 साल में भारत जो है काफ़ी बेहतरीन तरीके से डेवलपमेंट भारत के अंदर देखने को मिलेगा, तो उसी चीज़ को यहाँ पर ये प्रेज कर रहे हैं। तो यहाँ पर छोटे छोटे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ध्यान रखनी है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे आ, मतलब Republic Day sorry Independence Day पर बहुत सारी चीज़ें कल देखने को मिली हैं, जो भी चीज़ें परेड वगैरह होती है देखो सब कुछ हुआ है। साथ ही साथ आप कह सकते हो कि जो टोक्यो ओलंपिक के जो भी आ, हमारे विनर थे वो सब भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करे, उन्होंने भी वो सब लोग भी गए थे। और यहाँ पे जो गोल्ड विनर है नीरज चोपड़ा है, उन्होंने बोला कि देखो ये इनके लिए ऑनर वाली बात है कि इन्होंने ये सेलिब्रेशन को अटेंड किया है। तो ये सारे टोक्यो ओलंपिक्स वाले भी यहाँ पे एक तरीके से इनको इन्वाइट किया गया था इस चीज़ के अंदर, तो आपको ध्यान रखना है। चलो आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अब क्या है हमारे इंपॉर्टेंट, पेज नंबर टेन पर आएंगे तो यहाँ पर एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, चर्चा हो रही है raising judicial vacancies post challenge.
जुडिशियल वैकेंसीज को, यानी कि जजेस की जो वैकेंसी है उसको लेकर हमेशा से ही बहुत बड़ा इशू रहा है, हमेशा से ही बहुत बड़ा चैलेंज रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बोला है कि एक तरीके से आप कह सकते हो कि अभी क्या हुआ है ना, मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने हाईलाइट करी थी, हाँ यहाँ पे दिख रही होगी आपको कि जो ये मतलब कुछ ज़्यादा इसमें खास चीज़ें नहीं है, ठीक है। खास चीज़ें जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ एग्जैक्टली क्या है। जो जुडिशियल अपॉइंटमेंट है, ठीक है, जजेस का जो अपॉइंटमेंट होता है वो बहुत मतलब कम तरीके से हो रहा है, जजेस का अपॉइंटमेंट हो ही नहीं रहा है। और जो लास्ट प्रॉपर अपॉइंटमेंट हुआ था ना जजेस का सुप्रीम कोर्ट में, वो कब हुआ था? वो हुआ था 2019 में। 2019 के बाद से चीज़ें बिल्कुल फ्रोजन हो चुकी हैं। 2019 के बाद 2020 आया, 2021, अभी तक यहाँ पे कोई भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जुडिशियल अपॉइंटमेंट देखने को मिलेगा ही नहीं। यहाँ पे बोला है, बोला गया सितंबर 2019 की बात है, तभी 10 अपॉइंटमेंट हुए थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ठीक है, 3 बैचेस के अंदर। और वहाँ पे फिर उसके बाद अपॉइंटमेंट में कौन-कौन व्यक्ति थे उनके बारे में चर्चा हुई है, ठीक है, जो चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। पर उसके बाद से अगर हम लोग बात करें तो इतना अपॉइंटमेंट देखने को मिलेगा नहीं। अब फिलहाल यहाँ पे अपॉइंटमेंट होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जब जुडिशियल अपॉइंटमेंट होगा तो इसके ऊपर फोकस करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही साथ यहाँ पे बोला गया है कि कोई महिला को भी अपॉइंटमेंट किया जाए, ठीक है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर एक इतिहास क्रिएट हो जाएगा जैसे ही हम लोग एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक विमेन जज को चूज़ करते हैं तो, ठीक है, विमेन जज को अपॉइंट करते हैं। अभी तक ऐसा हुआ नहीं है, तो हम लोग को इंतजार है कब हम लोग एक विमेन को एज अ जज अपॉइंट करेंगे in the Supreme Court. Okay, तो उस चीज़ का इंतजार रहेगा और पहला नाम सुनने वाले हम लोग कि पहला नाम क्या होगा, ठीक है। अभी देखते हैं आने वाले टाइम पर ऐसी चीज़ होती भी आनी होती है। आप बताओ आपकी क्या राय है, क्या हमें एक विमेन विमेन जज को होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर? अभी तक यहाँ पर ये चीज़ें नहीं इंप्लीमेंट हुई है, तो इनको यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। ओके, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे चर्चा हो रही है इंडिपेंडेंस डे पर जो बाइडन ने हमारी एक तरीके से जो रिलेशनशिप है उसको लेकर चर्चा करी है, मतलब इंडिया और जो यूएसए की फ्रेंडशिप है उसको लेकर चर्चा करी है। साथ ही साथ इन्होंने जो है बधाइयाँ दी इंडिपेंडेंस डे पर और उन्होंने बोला जो दोनों का रिलेशनशिप है, फ्रेंडशिप है, वो एक तरीके से कंटिन्यू रहने वाला है और काफ़ी अच्छी तरीके से दोनों के फ्रेंडशिप है वो निभाती निभती भी आ रही है। और आप कह सकते हो दोनों ही यहाँ पर आपको डेमोक्रेसी देखने को मिल जाएंगी। और यहाँ पर इंडिया ने दुनिया भर को इंस्पायर किया है, इनके द्वारा बहुत ज़्यादा तारीफ़ करी गई इंडिया के द्वारा, इंडिया के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। उसके बाद क्वाड की चर्चा करी, कोविड वैक्सीन के बारे में चर्चा करी गई जो कि हम लोग रेगुलर कर रहे हैं, ठीक है। क्वाड क्या है? क्वाड में आपको 4 कंट्रीज़ देखने को मिलेंगी, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए। तो यहाँ पर आ, क्या है कि दो जो बाइडन ने उन्होंने पॉइंट आउट किया कि पिछले एक साल के अंदर बहुत ज़्यादा मतलब डेवलपमेंट होता हुआ नजर आया, क्वाड पे बहुत ज़्यादा फोकस हुआ है, प्लस कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से आ, मतलब आप कह सकते हो कि पार्टनरशिप हुआ है, साथ ही साथ चाइना को टैकल करने के लिए यहाँ पे क्वाड बनाया गया। उसके बाद आप कह सकते हो कि यहाँ पर और चीज़ें क्या है कि दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो डिफेंस रिलेशन है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और डिफेंस रिलेशन हमारा यूएस के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो अभी हम लोग कुछ रिलेशंस को पढ़ेंगे, पुराने रिलेशंस को, जो कि अभी एक एडिटोरियल सेक्शन पर एक और आर्टिकल है, तो हिस्ट्री वगैरह भी हम लोग थोड़ी सी कवर करेंगे, अभी थोड़ी देर रुक जाओ। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल ये है, एक डायस्पोरा ग्रुप है जो कि प्रोटेस्ट कर रहा है लंदन के अंदर।
और लंदन के अंदर प्रोटेस्ट किया जा रहा है और उस प्रोटेस्ट के अंदर बोला जाए प्राइम मिनिस्टर रेजिग्नेशन, मतलब हमारे पीएम मोदी जो हैं वो रिज़ाइन कर दें। अब ऐसा यहाँ पर क्यों बोला गया, तो आप देख पाओगे ये वेस्टमिंस्टर ब्रिज का ये पूरा पिक्चर बताया गया है और उन्होंने यहाँ पर इस तरीके से प्रोटेस्ट किया है रिज़ाइन मोदी करके और इंडियन इंडिपेंडेंस डे लिखा हुआ है, मतलब 15 अगस्त यानी कल के दिन ये प्रोटेस्ट किया गया है। और इस प्रोटेस्ट के अंदर बोला गया कि जो भी एक तरीके से, एक सेकेंड मैंने कुछ चीज़ शायद हाईलाइट करी थी यहाँ पर, वो नज़र नहीं आ रही है, चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर उन्होंने बोला कि देखो बहुत सारा इन्होंने पॉइंट आउट किया है कि देखो आज के टाइम पर क्या हो रहा है, वायलेंस हो रहा है against the Muslim community, sexual violence हो रहा है against Dalit women and girls, ठीक है, यही चीज़ मैंने हाईलाइट करी शायद। उसके बाद यहाँ पर क्या है, इन्होंने बोला कि कॉर्पोरेट डोमिनेंस देखने को मिलेगा एग्रीकल्चर के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें, उसके बाद जो डिसेंटर्स हैं, डिसेंटर्स हाँ, जो असंतुष्ट लोग हैं, मतलब जो जो भी काम किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा उससे असंतुष्ट लोग हैं, उनको एक तरीके से उनको क्रैकडाउन किया जा रहा है, उनको बहुत बुरी तरह से ट्रीट किया जा रहा है। उसी के साथ जो ईवीएम है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, उसके साथ छेड़छाड़ हो रही है, ऐसा यहाँ पे बोला गया। तो इन सब चीज़ों की वजह से लोग जो हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वेस्टमिंस्टर ब्रिज पर और यहाँ पर कहना यह है कि जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं इनको रिज़ाइन कर देना चाहिए। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आते हैं पेज नंबर इलेवन के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे आप देख पाओगे अफगानिस्तान का अंदर, अफगानिस्तान में एक तरीके से अफगानिस्तान के लोगों के अंदर फिर से एक डर आ चुका है। अब यहाँ पर जो तालिबान है, निर्दयी तालिबान बोला गया है, निर्दयी तालिबान का जो रिजीम है वो वापस आता हुआ नजर आएगा। जैसे मैंने आपको बताया कि मतलब अफगानिस्तान बहुत ज़्यादा पीछे जाने वाला है फिर से, जो भी यहाँ पर ह्यूमन राइट वायलेशंस, ठीक है, विमेन के प्रति बहुत सारा वायलेशन, बच्चों के प्रति वायलेशन, कोई पढ़ाई लिखाई नहीं, तो वही चीज़ें वापस यहाँ पर दिखने वाली हैं और आप कह सकते हो हालात बहुत ख़राब होने वाले हैं। चीज़ें काफ़ी हद तक सही हुई थी अफगानिस्तान में पिछले पंद्रह बीस साल के अंदर, लेकिन अब यहाँ पर वापस से पीछे चला जाएगा, तो उसके बारे में काफ़ी ज़्यादा चिंता वाली बात है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे ब्रूटल तालिबान रिजीम को लेकर चर्चा हो रही है। तो यहाँ पर जो निर्दयी तालिबान का ये शासन है ये वापस से आता हुआ नज़र आया है अफगानिस्तान के अंदर और इससे अफगानिस्तान के लोगों के अंदर काफ़ी भयंकर डर बैठ चुका है। कल मैंने एक आर्टिकल कवर किया था, उसमें मैंने आपको बताया था जो हेती कंट्री है वहाँ पर एक अर्थक्वेक आया है, भूकंप, और भूकंप वो इतना ज़्यादा मैग्नीट्यूड का था, लगभग 7.2 मैग्नीट्यूड का था और उससे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है। आप कह सकते हो इतना बड़े मैग्नीट्यूड का भूकंप नेपाल जो काठमांडू में आया था बहुत पहले, वो उतना तगड़ा भूकंप वहाँ पे भी नहीं था। तो आप समझ सकते हो इसका क्या हाल हुआ होगा। तो हेती के अंदर बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है इस क्वेक के बाद, लगभग 724 लोगों की जान गई है अभी तक डेटा यही बताता है, और आने वाले टाइम पर हम लोग को और भी बहुत सारे डेटा देखने को मिलने वाला है, ठीक है। आप देख सकते हो ये पिक्चर, ये पिक्चर क्या बता रही है, ठीक है। तो मतलब ये मैग्नीट्यूड के भूकंप की वजह से काफ़ी हद तक चीज़ों का लॉस होता हुआ नजर आया हेती के अंदर। कल आपने मैप में देखा होगा, हेती को नहीं देखा था तो आज भी देख लेना, इंपॉर्टेंट है, जो भी कंट्री हो मैप में जाकर देख लिया करो।
उसका एक आर्टिकल ये है, चर्चा हो रही है काबुल एयरपोर्ट जो है बंद कर दिया गया है कमर्शियल फ़्लाइट्स के लिए। अब यहाँ पर काबुल एयरपोर्ट पर यहाँ पे फ़्लाइट्स वगैरह नहीं आएंगी और जितनी भी कंट्रीज़ है वो अपनी एक तरीके से कोशिश कर रही हैं जितने भी लोग फंसे पड़े हैं अफगानिस्तान के अंदर उनको फटाफट निकाला जाए। अभी फ़िलहाल काबुल वाला एयरपोर्ट को बंद किया गया है, तो इसके बारे में यहाँ पर छोटी सी इन्फॉर्मेशन आई है। और यूएस ने अपने बहुत सारे ऑफिशियल्स को बुला लिया है। उन्होंने बोला कि जो यार एम्बेसी के अंदर जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको आग लगाओ, उनको डिस्ट्रॉय करो और उसका फटाफट भाग जाओ, और यही काम हुआ है। साथ ही साथ इंडिया ने बहुत सारे लोगों को बुला लिया है, जो भी कंट्रीज़ के जो लोग हैं उन्होंने बुला लिया है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इनसिक्योरिटी क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पर देखते हैं आने वाले टाइम पर कैसे चीज़ों को सॉल्व किया जाता है। ओके, तो मतलब काबुल को लेकर, अफगानिस्तान को लेकर वही आर्टिकल बार बार चर्चा में है, तो आपको इसके बारे में इशू को इस, इसका इशू क्या है वो आपको एग्जैक्टली पता चल ही गया है, तो अब ज़्यादा आर्टिकल्स कवर करने की यहाँ पे आवश्यकता है नहीं। आगे बढ़ते हैं। आ, तो आज है मंडे और मंडे में जो है बिजनेस सेक्शन आता नहीं है, तो यहाँ पर अब हम लोग चलते हैं अपने डायरेक्टली एडिटोरियल पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। नवाज की सिर्फ और सिर्फ चार एडिटोरियल हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं। एक आर्टिकल ये वाला, इसको हम लोग डिस्कशन करेंगे, कल हमने देखा था इसके बारे में। दूसरा आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा, इसमें इंडिया की काफ़ी सारी हिस्ट्री बताई गई है, क्योंकि कल हमने इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट किया है, तो इंडिपेंडेंस डे के साथ साथ अगर हम बात करें तब से ही अब तक इंटरनेशनली हमारे बहुत सारे टाइज देखने को मिले हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे, क्या क्या दिक्कतें आई हैं वो भी हम लोग देखेंगे। उसके बाद एक आर्टिकल यहाँ पर दे रखा है कर्नाटका को लेकर, और साथ ही साथ आप फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट समझेंगे। बोला गया है कि जो कंट्री है उसको कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का तरफ चलना चाहिए, ना कि कोअर्सिव फेडरलिज्म। ये कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, कोअर्सिव फेडरलिज्म क्या होता है इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। उसका बाद एक आर्टिकल यहाँ पर दे रखा है, तमिलनाडु ने कुछ स्टेप उठाया है पेट्रोल प्राइसेस को लेकर, उसके बारे में चर्चा की गई है, जो कि मैं कल ही डिस्कस कर चुका था। तो देखो छोटे छोटे आर्टिकल हैं जो कि हम लोग डिस्कस कर लेते हैं पहले, वो अगले दिन एडिटोरियल पे आते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, मैं आपको पहले भी कह चुका था कि तमिलनाडु के अंदर ये जो पेट्रोल के प्राइसेस है उसको लेकर चर्चा हो रही है, तो ये एडिटोरियल पर आ चुका है, ठीक है। तो ये चार आर्टिकल के बारे में डिस्कशन होने वाला है आज, यही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे इस वाले आर्टिकल को, मेमोरीज करके इसकी हेडिंग है। इन्होंने यहाँ पर बोला इस आर्टिकल के अंदर जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी जी, इन्होंने अनाउंस कर दिया था कल ही एक गैजेट नोटिफिकेशन के थ्रू कि जो अगस्त 14 है, पहले तो हमें ये समझना है 15 अगस्त को क्या होता है, इंडिपेंडेंस डे। अब 14 अगस्त को आपसे क्या सेलिब्रेट किया जाएगा, एक तरीके से ऑब्जर्व किया जाएगा, वो होगा partition horrors remembrance day. Okay, आपको ध्यान रखना है पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे को ऑब्जर्व किया जाएगा अब से 14 अगस्त को। तो 14 अगस्त को पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे होगा और 15 अगस्त को क्या होगा, इंडिपेंडेंस डे। अब यहाँ पे पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे कितनी बार मैं बोल चुका, इसको सेलिब्रेट, इसको ऑब्जर्व क्यों किया जाएगा, क्योंकि लगभग आप कह सकते हो जब पार्टीशन हुआ था उसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोगों की जान गई, बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट वायलेशन हुआ, ठीक है, बहुत सारे वेमेन को किडनैप किया गया, रेप किया गया, बहुत सारे बच्चों की जान गई, ठीक है, बहुत सारे वेमेन की जान गई, बहुत सारे मेन की जान गई, बहुत सारे लोग डिस्प्लेस हुए। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इनकी मेमोरीज़ में जो है इस दिन को यहाँ पे ऑब्जर्व किया जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा वायलेंस क्रिएट हुआ था इंडिया के अंदर, ठीक है, against India, Indians, Hindu, Sikhs, against Muslims, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल गई थी। उसके बाद आप कह सकते हो पार्टीशन के समय पर ये बहुत दिक्कतें क्रिएट हुई थी, तो उसी चीज़ को थोड़ा सा हमें भी पार्टीशन के बारे में ही चर्चा करनी है हमें यहाँ पर भी, तो इसमें भी यहीं पर वही चीज़ देखने वाले हैं। तो यहाँ पे उसी चीज़ को एक तरीके से मेमोरी के फॉर्म में देखने के लिए उनको मेमोरी के तौर पर हम लोग 14 अगस्त को ऑब्जर्व करेंगे पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे। काफ़ी बार बोल चुका हूँ, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, चाहे वो वनडे एग्जाम हो चाहे वो UPSC एग्जाम हो, दोनों के पर्सपेक्टिव से। इस वाले आर्टिकल पर चर्चा करते हैं, ठीक है। यहाँ पे तो डिटेल इतनी थी नहीं, यहाँ पे डिटेल बहुत है। तो इंडिया के जो टाइज अगर हम बात करें पूरे दुनिया भर से, वो बहुत पहले से ही हैं और इससे यहाँ पे काफ़ी हेल्प भी मिली है और काफ़ी हद तक हमारे जो हैं विवाद भी क्रिएट हुए हैं बहुत सारी कंट्रीज से। अब जब मैं बोलता हूँ विवाद क्रिएट हुए हैं तो आप समझ गए होंगे कि हाँ चाइना, पाकिस्तान, ये कंट्रीज़ हैं इनसे जिनसे विवाद क्रिएट होंगे, बिल्कुल यही है, इनके बारे में बताया गया। तो जो इंडिपेंडेंस डे है तब से अगर हम बात करें इंडिया के जो रिलेशन है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से, तो वो काफ़ी अच्छा क्लोजली देखने को मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखो कोई भी न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री होती है, जैसे मान लो इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ 15 अगस्त 1947 में, तो उसके बाद यहाँ पर ज़रूरत भी है कि हाँ दूसरी कंट्रीज़ के साथ हमें अपने टाइज़ रखने हों, क्योंकि हमारी कंट्री तभी सर्वाइव कर पाएगी, सिक्योर रह पाएगी, डेवलपमेंट की तरफ बढ़ेगी जब दूसरी कंट्रीज़ के साथ रिलेशन रहेगा। अकेली कंट्री रहेगी तो अकेली कंट्री के अंदर सारे रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है, क्या करना पड़ेगा, मिल बांट के करना पड़ेगा, ठीक है। आज के टाइम पर भी अगर एक कंट्री कोई चीज़ एक्सपोर्ट कोई चीज़ इंपोर्ट ना करे तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्राइसिस देखने को मिलेंगे, सारी कंट्रीज़ के अंदर सारे रिसोर्सेज देखने को नहीं मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कह सकते हो बहुत ज़्यादा एक दूसरे कंट्री एक, एक जो एक दो कंट्री, अब मतलब सारी कंट्रीज़ एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट है, तो आपको ध्यान रखना है। तो एक दूसरी जो कंट्रीज़ हैं वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है किस चीज़ को लेकर, सर्वाइवल, सिक्योरिटी और डेवलपमेंट को लेकर। ओके, नाउ अब हम लोग बात करें तो कॉन्स्टेंटली हम लोगों ने ये देखा है कि इंटरनेशनल एनवायरनमेंट को लेकर जो इंडिया है, इंडिया के साथ बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी आई हैं और इंडिया के इंडिया ने बहुत सारी चैलेंजेस भी फेस करे हैं। अब वो क्या क्या है हम लोग इसको देखेंगे कि क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ थी और क्या क्या चैलेंजेस फेस करे हैं भारत ने। लगभग यहाँ पर इंडिपेंडेंस के पहले से यहाँ पर बहुत सारी दिक्कतें झेलता हुआ आ रहा है इंडिया और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ को भी यहाँ पर फेस करता हुआ आया है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहली बात बांग्लादेश की चर्चा हुई है, उसके बाद यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज़ की और भी चर्चा हुई है। हम लोग इसका ओवरव्यू लेंगे। आज के टाइम पर जितनी भी ये दिक्कतें हैं ना, ये कोविड नाइन्टीन की वजह से तो देखने को मिल ही रही हैं। कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की वजह से बहुत बुरा इम्पैक्ट पड़ा है इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर, प्रॉस्पेक्ट्स के ऊपर, ठीक है। तो इसके साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर तो पड़ा है। देखो यहाँ पे ध्यान रखना क्या क्या बात हो रही है, करंट चीज़ों की बात हो रही है। कोविड की वजह से बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ा है इकोनॉमी के ऊपर, साथ ही साथ चाइना के साथ हमारा जो कंपटीशन है उसके अंदर बहुत ज़्यादा क्राइसिस बढ़ चुके हैं। प्लस अफगानिस्तान के अंदर जो सिचुएशन आज के टाइम पर, अफगानिस्तान के अंदर जो विवाद क्रिएट हो रहा है वो मुद्दा रखा गया है। मतलब ये तीन मुद्दे तो चल ही रहे हैं। और एट द सेम टाइम बात करें तो इंडिया के अंदर लगभग आप कह सकते हो इंडिया जो है बहुत सारे और भी चीज़ों से टैकल कर रहा है, ठीक है। इंडिया जो है छठी लार्जेस्ट इकोनॉमी है दुनिया भर के अंदर और आज के टाइम पर आप कह सकते हो इतनी ज़्यादा दिक्कतें फेस करने को मिल रही हैं हम लोग को। और आज के टाइम पर हमारे पास एक ग्रोइंग नेटवर्क है international strategic economic partners partners का, और इंडिया जो है पूरी तरह से फोकस करता है शुरू से ही दूसरी कंट्रीज़ की तरफ, यहाँ पर रिलेशनशिप की तरफ, और हमने फोकस किया है दूसरी कंट्री के साथ टाइज़ मेंटेन करने के लिए। और आज के टाइम पर भी हम लोग टाइज़ मेंटेन करके रखते हैं। अब हम लोग एक ओवरव्यू देखते हैं इंडिया का फ्यूचर के बारे में, साथ ही साथ इंडिया का जो पास्ट है उसके बारे में। तो यहाँ पर आप सबसे पहले हम लोग पास्ट की तरफ चलते हैं। ऑथर ने जो है हिस्ट्री के बारे में डिस्कशन किया है। इंडिया ने एक तरीके से अडॉप्ट किया था फॉरेन एंड सिक्योरिटी पोस्चर लगभग 15 अगस्त 1947 से पहले ही, मतलब इंडिपेंडेंस से पहले ही हमारा जो है काफ़ी हद तक अगर हम बात करें टाइज देखने को मिलते थे दूसरी कंट्रीज़ के साथ, क्योंकि इंडिया के जो पहले लीडर थे उन्होंने एक तरीके से फ्रेंडली रिलेशन रखे थे दो कंट्रीज़ के साथ, यूएस और सोवियत यूनियन, दोनों ही सुपर पावर्स के साथ हमारे रिलेशन थे, अच्छे थे रिलेशंस, ठीक है। इनफैक्ट अगर हम बात करें इंडिया ने इनिशियली बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट, बहुत ज़्यादा मिलिट्री असिस्टेंस भी रिसीव करा वेस्टर्न कंट्रीज से, हमें काफ़ी हद तक मदद भी मिली थी। और उसके बाद आप कह सकते हो तब से लगभग आप कह सकते हो कि लगभग 1950 से मिड 1950 से आज तक अगर हम बात करें तो काफ़ी हद तक हमारे हमें सपोर्ट मिला है, सोवियत यूनियन से सपोर्ट मिला है। उसके बाद इंडिया ने एक तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट रोल रोल प्ले किया है डीकोलोनाइजिंग वर्ल्ड के अंदर, ठीक है। इंडिया को बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी असिस्टेंस मिला है। उसके बाद आप कह सकते हो कि इंडिया ने भी आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा असिस्टेंस प्रोवाइड किया है दूसरी कंट्रीज़ के अंदर, हम लोग भी फोकस रखते हैं। उसके बाद इंडिया का जो अर्ली एफर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कि ये देखने को मिला था कि मतलब वहाँ पर दिक्कतें इतनी देखने को मिली, चैलेंजेस भी थे और प्लस अपॉर्चुनिटीज़ भी थी। एक तरफ हमारी दूसरी जो सुपर पावर्स थे उनके साथ रिलेशन अच्छे भी थे, दूसरी तरफ बात करें तो बहुत सारी कंट्रीज थी जिनके साथ हमारे रिलेशन ख़राब हुए। जैसे कि अब मैंने बताया इंडिपेंडेंस से पहले बहुत सारी कंट्रीज के साथ रिलेशन अच्छे थे, फिर क्या हुआ, भारत इंडिपेंडेंट हुआ 15 अगस्त 1947 के बाद। अब जो पोस्ट कॉलोनियल वर्ल्ड था उसके बाद अगर हम लोग बात करें हमारा शुरू होता है सफ़र, मतलब सफ़र कौन सा वाला, सफरिंग वाला, किसके साथ, चाइना के साथ। तो 1962 के अंदर एक वॉर होती है, आपको मालूम होगा, भारत और चाइना की। और इस वॉर के अंदर जो है आप कह सकते हो पहले तो रिलेशन हमारे चलते हैं, लेकिन फिर उसके बाद 1962 के अंदर एक वॉर हो जाती है, इससे आप कह सकते हो कि फिर से जो है दिक्कतें क्रिएट होती हैं। फिर उसके बाद आप कह सकते हो पाकिस्तान से विवाद हमारे रहते ही हैं। 1965 में एक दूसरी वॉर होती है, फिर उसके बाद फिर से दिक्कतें यहाँ पर शुरू हो जाती हैं। चाइना के साथ, पाकिस्तान के साथ हमारे वॉर हमेशा से ही रही है। और आप कह सकते हो दोनों ही यहाँ पर एक नेबरिंग कंट्री आपको देखने को मिल जाएगा, इधर पाकिस्तान देखने को मिल जाएगा, इधर चाइना देखने को मिल जाएगा भारत के आसपास। और यहाँ आज के टाइम तक आप कह सकते हो ये दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। आज के टाइम तक ये सारे बॉर्डर्स डिस्प्यूट्स क्रिएट होते हैं। एक तरफ से जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वहाँ पर दिक्कतें हो रही हैं, एक तरफ जो लाइन ऑफ कंट्रोल है वहाँ पर ये प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। और आप कह सकते हो कि फिर उसका इंडियन फोर्सेस को अब पीछे हटना पड़ गया चाइना के अगेंस्ट में, मतलब आप कह सकते हो चाइना ने सिक्किम में एक तरीके से कब्जा करने की कोशिश करी 1967 में और इंडिया को पीछे हटना पड़ा और इंडिया को एक तरीके से पीछे ढकेला गया। तो आप कह सकते हो कि ये सारी चीज़ देखने को मिली। तब ग्रीन रिवॉल्यूशन का टाइम चल रहा था। उसके बाद आप कह सकते हो कि नाइनटीन सेवेंटीज़ आया, नाइनटीन एटीज़ आया, ये सब अगर हम बात करें इंडिया के लिए काफ़ी दिक्कत वाली बात रही है। और साथ ही साथ यहाँ पर इंडिया का जो सो, Indo Soviet treaty of friendship था और कोऑपरेशन था, साथ ही साथ जो बांग्लादेश वॉर थी, तो आप कह सकते हो इतनी चीज़ें चल रही थी उस समय कि पूछो मत, दिक्कत पे दिक्कत। इंडिया के जो रिलेशन थे सुपर पावर्स के साथ यूएसए और सोवियत यूनियन के साथ वो काफ़ी अच्छे थे। लेकिन अब क्या था, ये सुपर पावर्स के अलावा अब क्या था, जो इंडिया का जो डिस्प्यूट वगैरह था वो पाकिस्तान के साथ बढ़ चुका था। कब से जो बांग्लादेश की वॉर हुई थी, अभी मैंने नाइनटीन सेवेंटीज़ के बारे में चर्चा करा था, 1971 में जो ये बांग्लादेश लिबरेशन वॉर हुई थी, आपको मालूम होगा जो बांग्लादेश है वो ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था। अब यहाँ पे वॉर होने के बाद वो बांग्लादेश बना है एक तरीके से, फिर एक कंट्री बना, तो उसके उसकी उस चीज़ की वजह से, उस वॉर की वजह से इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशंस और ज़्यादा बहुत ज़्यादा बुरी तरह से ख़राब हुए, ठीक है। और इंडिया का जो इकोनॉमी वगैरह है वो एक तरीके से उस समय बिल्कुल ठप चल रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर इंडिया ने अपना लिबरलाइजेशन का ऑप्शन रखा, लिबरलाइज रखा, एक तरीके से चीज़ों को खुला छोड़ा। हम यहाँ पे लिबरलाइज किया तो कहीं ना कहीं चीज़ें थोड़ी बहुत इंप्लीमेंट हुई थी, थोड़ी बहुत इंप्रूव हुई थी। नाउ जो ये पीरियड है उसने बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हम लोगों को दिखाए, भारत को बहुत ज़्यादा चैलेंजेस दिखाए। और आप कह सकते हो कि सिक्किम को अनेक्स किया गया, सिक्किम सिक्किम के ऊपर कब्जा किया गया, पाकिस्तान से कंपटीशन चल रहा था, स्टैंड ऑफ चल रहा था चाइना के साथ, पाकिस्तान और सियाचिन को लेकर काफ़ी विवाद चल रहा था। उसके बाद आप कह सकते हो मालदीव्स के अंदर एक तरीके से काउंटर कूडी हो गया था, मतलब एक तरीके से तख्ता पलट हो गया था। मतलब इतने ज़्यादा चैलेंजेस चल रहे थे भारत के आसपास, भारत के एक्सटर्नल एंगल में कि पूछो मत। उसके बाद भारत के इंटरनल एंगल में बात करें तो पंजाब, जम्मू कश्मीर, तमिलनाडु और ये जो north east north eastern states आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पर हमेशा से ही बहुत ज़्यादा विवाद रहा है। चाहे वो पंजाब की बात करें, हमेशा से बहुत सारा वॉयलेंस क्रिएट हुए हैं। जम्मू एंड कश्मीर में भी आज तक दिक्कतें देखने को मिलती हैं। आप थोड़ा सा हम लोग पीसफुली साइड थोड़ा सा बढ़ रहे हैं। तमिलनाडु की बात करें तो वहाँ पर भी बहुत सारे डिस्प्यूट्स देखने को मिलते हैं, या फिर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की बात करें तो यहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखने को मिलती हैं जो कि दिक्कत क्रिएट कर रही थी। ये कुछ एफर्ट्स के बाद यहाँ पर हमने यूनाइटेड स्टेट्स के साथ रिलेशंस को मेंटेन किया रख, करके रख रखा था। उसके बाद हमने अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज किया और थोड़ा बहुत चीज़ें ओपन हुई है। फिर उसके बाद हमारा ट्रेड वगैरह थोड़ा सा चालू हुआ। फिर उसके बाद कोल्ड वॉर होता है। फिर कोल्ड वॉर एरा के बाद में अगर हम लोग बात करें, इंडिया के पास वापस से बहुत सारे चैलेंजेस आ जाते हैं, जैसे कि बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस होता है 1991 के अंदर एक गल्फ वॉर के बाद। उसके बाद इंडिया लिबरलाइजेशन को अपनी इकोनॉमी के अंदर लाता है और इससे आप कह सकते हो कि यहाँ पे थोड़ी बहुत इकोनॉमी के अंदर हमारी चीज़ें को अंदर सुधार देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद राजीव गांधी जी का असैसिनेशन हो जाता है, उनको मार दिया जाता है। 1993 के अंदर मुंबई के अंदर एक अटैक होता है, मुंबई के अंदर बॉम्बिंग होती है। फिर उसका जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इंसर्जेंसी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है, ठीक है। तो मतलब ये हर साल बताया, हर दस साल के अंदर क्या क्या दिक्कतें देखने को मिल रही हैं लगातार, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे बोला गया कि मतलब और भी हमने कंट्रीज़ के साथ अपने रिलेशंस को मेंटेन करना चालू किया, जैसे हमने इसराइल के साथ अपने रिलेशंस को मेंटेन किया है। और फिर उसके बाद हमने जो है चाइना के साथ थोड़ा बहुत हमारा शांति मेंटेन हो चुकी थी उस समय पर, चाइना के साथ शांति मेंटेन ही हुई थी, लेकिन कुछ साल बाद फिर से क्या हुआ, फिर से एक मतलब जो है झड़प दोनों के अंदर छिड़ गई। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें कुछ बहुत सारे एग्रीमेंट्स साइन हुए थे चाइना के साथ 2003 में यहाँ पे एग्रीमेंट्स करे गए भारत के द्वारा, लेकिन होता क्या है फिर उसके बाद फिर से यहाँ पर एक तरीके से वॉर हो जाती है। पाकिस्तान के साथ हमारी आपके साथ कह, कह सकते हो कारगिल वॉर हुआ, वहाँ पर एक तरीके से बहुत सारे अटैक देखने को मिले। 2001 के अंदर इंडिया के ऊपर, इंडिया के पार्लियामेंट के ऊपर अटैक हुआ था। फिर 2004 के बाद आप कह सकते हो जो मनमोहन सिंह की जी की सरकार थी, इन्होंने काफ़ी बेहतरीन तरीके से वर्क किया और एक तरीके से आप कह सकते हो कि आपका यहाँ पर इंडिया का जो न्यूक्लियर स्टेटस है उसको रिजॉल्व किया और बहुत सारी दिक्कतें थी उसको यहाँ पे टेक्नोलॉजी को लेकर और इन सब चीज़ों को लेकर जो भी बैरियर्स थे उनको ख़त्म करे। थोड़ा सा हम लोग टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ने लगे। 2008 और 9 के अंदर ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आता है, दुनिया भर के अंदर एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस आता है, उसकी वजह से दिक्कतें होने लगती हैं फिर से। और चाइना जो है फिर एक राइजिंग पावर की तरह उभरना चालू होता है। फिर 2011 के अंदर वापस से हमारे चाइना के साथ रिलेशन ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। फिर आप कह सकते हो कि चाइना के साथ फिर तब से रिलेशन हमारे ख़राब ही हैं अभी तक। अगर हम बात करें फिर 2014 में क्राइसिस क्रिएट होता है चाइना के साथ, 2017 फिर 2021 डोकलाम वाला रीजन हो गया, लद्दाख वाला रीजन हो गया। और हमने आप कह सकते हो इंडिया ने 2021 के अंदर तो बॉयकॉट भी कर दिया, तो चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इसको बॉयकॉट करा गया कि हम लोग इसको फॉलो नहीं करेंगे। उसके बाद आप कह सकते हो चाइनीज़ का इन्वेस्टमेंट हमने एक तरीके से बॉयकॉट किया, चाइनीज़ की टेक्नोलॉजी हम लोग इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। उसके बाद चाइना का जो एग्रेशन है इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर उसको हम लोगों ने पूरी तरह से रोकने की कोशिश करी है। तो यहाँ पे पूरी हिस्ट्री को कवर किया जा रहा है। I hope आपको समझ में आ ही रहा होगा सब कुछ हम लोगों ने जो कवर किया डिटेल में। उसके बाद यहाँ पर क्या है 2014-16 यहाँ पे अगर हम बात करें तो पाकिस्तान के साथ हमारे जो रिलेशन है वो पूरी तरह से बेकार हुए और आज के टाइम पर भी आप कह सकते हो बेकार ही हैं। फिर उसके बाद उरी, पुलवामा अटैक, ये सारी चीज़ें देखने को मिली, उसकी वजह से रिलेशंस और ज़्यादा ख़राब हुए। और उसके बाद अगर हम बात करें इंटरनेशनल इंडिया की तो इंडिया का ऑब्जेक्टिव जो है शुरू से ही रहा है यहाँ पर डेवलपमेंटल रीजनल सिक्योरिटी की तरफ और एक तरीके से हमने पावर को मेंटेन करके रखा है। इंडिया ने जो है शुरू से ही बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ अपने रिलेशंस को मेंटेन किया था और आज के टाइम पर भी आप देख पाओगे जो इंटरनेशनल रिलेशन है काफ़ी हद तक बेहतर है। आज के टाइम पर जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो है कोविड नाइन्टीन पैंडमिक, तो उसको भी जल्द से जल्द रिजॉल्व किया जाएगा। ओके, आई होप आपको ये आर्टिकल क्लियर हो गया होगा। लंबा चौड़ा आर्टिकल था, काफ़ी सारी हिस्ट्री यहाँ पर कवर कर रखी थी इन्होंने। उसके बाद अगला आर्टिकल चर्चा करता है regional identity and being a part of mainstream. यहाँ पे जो ऑथर हैं इनका कहना यह है कि देखो ये इन्होंने अपना पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन करियर शुरू किया था as a chairman of Kannada, ठीक है, कन्नड़ वॉच डॉग कमेटी के एज अ चेयरमैन बने थे। और यहाँ पे कर्नाटका को लेकर चर्चा हो रही है कि कर्नाटका देखो हमेशा से ही बहुत ज़्यादा यहाँ पर पॉलिटिकल इशू के अंदर रहा है, चाहे वो तमिलनाडु हो कर्नाटका हो, ये सब पॉलिटिकल इशू के अंदर रहे हैं, तो उसको लेकर चर्चा हो रही है। बोला गया है कि हमारी जो भी कंट्री है, ठीक है, जो भी कंट्री है उसको कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की तरफ बढ़ना चाहिए, ना ही कोअर्सिव फेडरलिज्म। कर्नाटका जो है अपनी अलग अलग चीज़ें चाहता है। कर्नाटका एक टाइम पर इतना अमीर था, मतलब बहुत ज़्यादा रेवेन्यू वहाँ पर देखने को मिलता था। आज के टाइम पर वो रेवेन्यू डेफिसिट स्टेट है, वहाँ पर रेवेन्यू की कमी हो चुकी है। क्यों? क्योंकि ज़बरदस्ती जो है सेंटर ने बहुत सारी चीज़ें थोप दी हैं उसके ऊपर, जिसकी तर, जिसकी वजह से यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिली है। उसी को बोलते हैं कोर्सिव फेडरलिज्म। फेडरलिज्म मतलब स्टेट और सेंटर गवर्नमेंट दोनों मिलकर काम करें, ठीक है, संघवाद का जो ढांचा होता है तो वो तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म हो गया जब मिलकर काम करेंगे। लेकिन कोर्सिव फेडरलिज्म कब होता है? जब ज़बरदस्ती चीज़ें थोपी जाएंगी स्टेट के ऊपर, ज़बरदस्ती जो है उनसे काम किया जाएगा, ज़बरदस्ती उनके ऊपर बहुत सारी चीज़ें इंप्लीमेंट की जाएंगी, तो उसको बोलते हैं कोर्सिव फेडरलिज्म। तो हमें कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की तरफ बढ़ना है, ना कि कोर्सिव फेडरलिज्म की तरफ, ऐसा यहाँ पर इनका कहना है।
तो उन्होंने अपना एक पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन करियर स्टार्ट किया as a chairman of Kannada watchdog committee, मैंने आपको बताया। उसका इनका यहाँ पर कहना यह है कि देखो शुरू से यहाँ पे कर्नाटका के अंदर बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल क्राइसिस रहे हैं। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, ये एक अनफॉर्चुनेट है बहुत ज़्यादा कि जो बीजेपी पार्टी है उसने अपनी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी दिखाई है और यहाँ पर एक तरीके से ये लोग वीर सरकार एक तरीके से Hindutva instead of the Supreme Court of constitution of India की तरफ बढ़े हैं, मतलब हिंदुत्व की तरफ ज़्यादा बढ़ा है, हिंदू को ज़्यादा प्रमोट किया गया है, हिंदी को ज़्यादा प्रमोट किया गया है। ऐसा यहाँ पर इनका कहना है कि आप कह सकते हो कि जो इनके पॉलिटिक इनके जो पॉलिटिक्स हैं वो फोकस करती है सेंट्रलाइजेशन के ऊपर, सारी पावर्स एक के हाथ में हो, ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। उसी वजह से जो नॉन हिंदी स्टेट्स हैं वहाँ पर भी आपको हिंदी का काफ़ी बड़ा रोल देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर इन्हीं तरीके से आप कह सकते हो कि बीजेपी गवर्नमेंट को काफ़ी हद तक क्रिटिसाइज़ किया है इन्होंने। आप लोग यहाँ पर किसी चीज़ को क्रिटिसाइज़ नहीं करना है आप लोगों को, ठीक है, बस आपको न्यूट्रल रहना है और चीज़ें जो हैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको निकालो, बाकी जो है आर्टिकल को छोड़ दो ऐसे ही, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है कि हम लोगों को जो भी कंट्री है उसको एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की तरफ बढ़ना चाहिए, ना कि कोर्सिव फेडरलिज्म की तरफ। लेकिन जो बीजेपी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं वो कहीं ना कहीं कोर्सिव फेडरलिज्म की तरफ ज़बरदस्त की तरफ ज़बरदस्ती की तरफ आगे बढ़ती हुई नजर आती हैं। ज़बरदस्ती जो है स्टेट के रिलेशंस यहाँ पर बनाए जा रहे हैं, ज़बरदस्ती वहाँ पर चीज़ें उसके ऊपर थोपी जा रही हैं। रेवेन्यू डेफिसिट स्टेट के बारे में चर्चा हो रही है, मतलब कर्नाटका जो है एक वन ऑफ द स्टेट ऐसा हुआ करता था, पहले पहले हुआ करता था जहाँ पर रेवेन्यू बहुत था, लेकिन आज के टाइम पर ये स्टेट बहुत ज़्यादा हैरेस करा गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। कर्नाटका आज के टाइम पर इसके पास वेल्थ वगैरह वो बहुत ज़्यादा ख़त्म हो चुका है, किसकी वजह से, बीजेपी की पॉलिसीज़ की वजह से। कर्नाटका का जो शेयर ऑफ टैक्स है वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुका है, यहाँ पे इसके बारे में बताया गया। कर्नाटका का पहले अमाउंट बहुत हुआ करता था, जो शेयर ऑफ टैक्स था पहले इसका 4.72% हुआ करता था, फोर्टीन फाइनेंस कमीशन में वो गिरकर 3.67% बन चुका है। अब यहाँ पर जो भी एक तरीके से टैक्स का रेवेन्यू होता है जो सरकार कमाती है, स्टेट गवर्नमेंट कमाती है, उसको इतना भी नहीं मिलता है, मतलब इनको जो है अपना रेवेन्यू भी पूरा तरीके से नहीं मिल रहा है, ऐसा यहाँ पे कहना है। और इनसे पैसा निकाल लिया जाता है, ठीक है, मतलब यही कहना है, पैसा इनके पास मतलब जो रेवेन्यू इनका जनरेशन होता है उसको तो कम मिल रहा है वो, और जो पैसा निकाला जाता है वो यहाँ पर यहाँ से स्टेट से ज़्यादा निकाला जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें बीजेपी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें हो रही हैं। कुछ अमाउंट बताया गया कितना पैसा आ रहा है, कितना पैसा जा रहा है, पैसा जा ज़्यादा रहा है आ कम रहा है, तो उसके बारे में आपको यहाँ पे अमाउंट है, अमाउंट का बारे में आपको कुछ नहीं देखना है। अब हम लोग बात करते हैं आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा दिक्कत किस चीज़ को भी देखने को मिलेगी। तो एक चीज़ और है, आपको मालूम होगा गुड्स एंड सर्विस टैक्स जब लाया गया था 2017 के अंदर, तब ये बोला गया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है टैक्स ला रही है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। तब क्या हो रहा था, 2017 की बात बता रहा हूँ, तब जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अगेंस्ट में खड़े थे। स्टेट गवर्नमेंट कह रहे थे बिल्कुल हम इन चीज़ों को फॉलो ही नहीं करेंगे और यहाँ पर जीएसटी आप लोग नहीं लाओगे। तो सेंटर ने बोला कि हम लोग आपको कंपनसेशन देंगे, यानी केंद्र सरकार ने बोला कि हम लोग राज्य सरकार को कंपनसेशन देंगे, पैसा देंगे, उनको पूरी भरपाई हो जाएगी, उनकी कोई नुकसान नहीं होगा। तो सरकार ने यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट भी राजी हो गई, उसके बाद जीएसटी को लागू किया गया। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब यहाँ पर पूरा कंपनसेशन नहीं मिल रहा है, तो कर्नाटका को अपना कंपनसेशन नहीं मिला है, ठीक है। उसके बाद ये दिक्कत देखने को मिल जाती है कि कर्नाटका आज के टाइम पर बहुत अच्छा काम कर रहा है, वहाँ पर डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से देखने को मिलेगा और बहुत अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहा है, लेकिन उसको रिटर्न में बहुत कम मिल रहा है, ठीक है। और जो जो स्टेट कंट्रीब्यूशन अच्छा नहीं कर रहा है उसको रिटर्न में बहुत ज़्यादा मिल रहा है। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल देकर समझाता हूँ, जो कि एक अच्छी बात यहाँ पर लिखी गई है और इंपॉर्टेंट भी है।
कर्नाटका ही क्या है, यहाँ पर कर्नाटका या फिर केरला का एग्जाम्पल ले लो, यहाँ पर आपको ये कर्नाटका देखने को मिल जाएगा, नीचे केरला देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर वेल डेवलप्ड स्टेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। ये बोला गया है हम लोग वेल डेवलप्ड हैं, हमने अपने स्टेट के ऊपर काम किया है, ठीक है, मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने काम किया है पूरी तरीके से अपने स्टेट को डेवलप बनाया है। और इससे क्या हो रहा है, डेवलप बनाने के बाद भी जो सरकारी टैक्स वगैरह या जो भी चीज़ें यहाँ पर इनको मिलता है, जो भी यहाँ पर इंसेंटिव्स मिलते हैं वो बहुत कम मिलते हैं। क्यों? पॉपुलेशन के हिसाब से। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का कंट्रीब्यूशन हमारी कंट्री के अंदर बहुत कम है, सिर्फ पॉपुलेशन का कंट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा, ज़्यादा कंट्रीब्यूशन अगर हम बात करें एक डेवलपमेंट वे पर तो उत्तर प्रदेश का इतना कंट्रीब्यूशन नहीं है, लेकिन यहाँ पर सरकारी जो भी टैक्स वगैरह या फिर जो भी यहाँ पर इंसेंटिव है वो उत्तर प्रदेश के अंदर ज़्यादा जाते हैं, पॉपुलेशन वहाँ पर इंक्रीज, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे ये वाले रीजन ऐसे हैं जो कि बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं कंट्री के अंदर, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की तरफ कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, लेकिन इनको रिटर्न में इतना ज़्यादा मिलता है नहीं। वही चीज़ इशू यहाँ पर देखने को मिल रहा है कर्नाटका के साथ। ओके, तो यहाँ पर ये बोला गया और मैंने आपको जीएसटी वाला इशू समझाई दिया है, उसके बारे में चर्चा हो रही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, यही कुछ इश्यूज़ हैं। और यहाँ पे बोला गया कि कर्नाटका चाहता था, जो मतलब जो कर्नाटका की सरकार है वो चाहती है, उन्होंने रिक्वेस्ट करा सेंट्रल गवर्नमेंट से कि कर्नाटका का अपना एक फ्लैग हो, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर अपने शेड्यूल के अंदर बताया जो एम्बलम और names prevention of improper use act 1950 है, इसके अकॉर्डिंग क्या है, कर्नाटका का अपना फ्लैग होना चाहिए, कर्नाटका अपना फ्लैग लाना चाहता है, कर्नाटका का मन है, ठीक है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। लेकिन सरकार जो है इसको प्रोक्रेस्टिनेट, इसको टालते हुए आ रही है शुरुआत से ही, और यहाँ पर इस चीज़ को इंप्लीमेंट करने दिया ही नहीं है। साथ ही साथ कर्नाटका का यहाँ पर चाहता था अपने खुद का स्टेट का फ्लैग हो, लेकिन यहाँ पर इस चीज़ को अलाउ ही नहीं किया गया। साथ ही साथ कर्नाटका के अंदर जो कन्नड़ लैंग्वेज है इसको ये प्रमोट करना चाहता था, बट यहाँ पर कन्नड़ की जगह हिंदी लैंग्वेज का भी यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है। उसके बाद बोला गया कर्नाटका के अंदर चार सौ सात वैकेंसी आई, वैकेंसीज आई थी बैंक के अंदर, ठीक है, बैंक के अंदर वो वैकेंसीज आई थी, लेकिन वो इंग्लिश और हिंदी के अंदर थी, ठीक है। तो इंग्लिश और हिंदी जिसको आती है वो यहाँ पर इन वैकेंसीज़ को एक तरीके से फिलअप कर सकता था, वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता था। तो इंग्लिश और हिंदी वाले जो पीपल हैं वो एक तरीके से कैंडिडेट्स हैं, उनके पास अपॉर्चुनिटी थी, वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आप कह सकते हो जो नॉन हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं उनको यहाँ पे चांसेस नहीं मिला है, और इसकी वजह से जो कर्नाटका के अंदर जो कन्नड़ मीडियम वाले लैंग्वेज है उनको यहाँ पे वैकेंसी नहीं मिली है। तो ये चीज़ आज के टाइम पर कर्नाटका के अंदर देखने को मिल रही है, ऐसा यहाँ पर ऑथर के द्वारा कहना है। उसके बाद जो एजुकेशन है उसको भी सेंट्रलाइज कर दिया है। जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है ये एक दूसरा टूल है, एक अस्त्र है बीजेपी का, जिसकी वजह से जो हिंदी है उसको प्रमोट किया जा रहा है नॉन हिंदी स्टेट्स के अंदर, ठीक है। आप कह सकते हो कि यहाँ पर जो एक मतलब ये जो नॉन एजु सॉरी एक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है ना, इसका यहाँ पे इस्तेमाल करके क्या बोला जा रहा है, कोई भी स्टेट है वो तीन लैंग्वेजेस को इस्तेमाल कर सकती है, ठीक है। एक इंग्लिश हो गई, एक अपना जो भी लोकल लैंग्वेज हो गया वो इस्तेमाल कर सकती है, प्लस तीसरे पर इन्हें हिंदी लैंग्वेज रखना पड़ेगा, मतलब हिंदी जो है वो यहाँ पर रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे बोला गया कि इनके पास कोई चॉइस और नहीं है क्या, जो स्कूल्स हैं उनके पास सारे रिसोर्सेज नहीं होंगे कि वो अपने फैकल्टीज़ को अरेंज कर सके, कि वो फैकल्टी सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा सकें। तो उनके लिए यहाँ पर जो थर्ड लैंग्वेजेस है उसके लिए क्या कोई और चॉइस नहीं हो सकती है, क्या हिंदी ही होगी? तो मतलब क्या हिंदी एक आखिरी चॉइस बन जाती है इनके लिए, तो ऐसा यहाँ पर बोला गया है।
तो आपको ध्यान रखना है जो स्टूडेंट्स है साउथ इंडियन स्टेट्स के एक तरीके से उनको चूज़ करना पड़ेगा Hindi as a third language, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। ये भी जो भी चीज़ें हैं थ्री लैंग्वेज का जो फॉर्मूला आया था, स्कूल के पास अगर यहाँ पर कोई भी रिसोर्सेज वगैरह नहीं होंगे तो उनको तीसरी लैंग्वेज हिंदी को चूज़ करना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं सेंट्रलाइजेशन ऑफ एजुकेशन को इंप्लीमेंट करती हैं कि जो सेंटर चाह रहा है एक तरीके से जो हिंदी को यहाँ पर सारी नॉन हिंदी स्टेट्स के अंदर इंप्लीमेंट करना चाह रहे हैं, वही चीज़ें यहाँ पर देखने को नजर आ रही है। ओके, उसका यहाँ पे बोला गया कि लगभग इतना टाइम हो चुका है, अब इंडिया इंडिपेंडेंट भी हो चुका है, काफ़ी समय हो चुका है उसको हुए, तो लेकिन अभी भी ये डिस्प्यूट्स देखने को मिल जाता है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये सारी चीज़ें बोलता नहीं है, लेकिन फिर भी अगर हम बात करें तमिलनाडु के साथ भी वही चीज़ देखने को मिलती है। तमिलनाडु के साथ भी वही वाले जो हिंदी लैंग्वेज वाला विवाद है यही देखने को मिलता है, ठीक है। वो चाहते हैं तमिल बोलना, लेकिन यहाँ पर ये हिंदी लैंग्वेज का इम्पोजिशन हो जाता है, उसकी वजह से लंबे समय तक ये लंबे समय से विवाद क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। तो उसी के साथ यहाँ पे जो ऑथर है उनका कहना यह है कि सरकार को जो है एक तरीके से ये ज़बरदस्ती चीज़ें नहीं थोपनी चाहिए। जो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है, जो संघवाद का ढांचा है, सेंटर और स्टेट मिलकर वर्क करता है, वो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को फॉलो किया जाए, ना कि कोअर्सिव फेडरलिज्म को फॉलो किया जाए। तो ऐसा यहाँ पर ऑथर का कहना है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद अगला आर्टिकल, आज का लास्ट आर्टिकल, मतलब टाइम इतना हो चुका है लेकिन फिर भी हम लोग थोड़ा सा डिटेल में ही डिस्कस कर रहे हैं। देखो प्रोडक्टिव वे में डिस्कशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। या अगला आर्टिकल चर्चा करता है ब्लैक और वाइट को लेकर। तमिलनाडु को ज़रूरत है कि आज के टाइम पर आप कह सकते हो कि देखो ज़रूरत क्या है कि तमिलनाडु ने अभी क्या किया है ना, पेट्रोल के प्राइसेस को कम किया है तीन रुपये पर लीटर से। तो आपको ध्यान रखना है इसकी वजह से जो है आ, मतलब ये चर्चा में आ चुका है। वो कैसे किया है, मान लो हम लोग क्या करते हैं, पेट्रोल ना बहुत सारी कंट्री से इंपोर्ट करते हैं, बहुत सारी बाहर वाली कंट्री से हम लोग पेट्रोल मंगाते हैं। तो क्या हो रहा है, जो हमारी कंट्री है जब वो पेट्रोल हम लोग मंगाते हैं तो वहाँ पर बहुत सारा टैक्स लगता है। हम लोग एक तो पेमेंट करते हैं, जो जिस कंट्री से हमने पैसा, जिस कंट्री से हम लोग पेट्रोल लिया है हम उसको पैसा पे करते हैं, तो वहाँ भी पैसा गया। प्लस उसके बाद कंट्री के अंदर तेल आने के बाद जो सेंटर और स्टेट है दोनों अपना अपना टैक्स लगाती हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल टैक्स लगाएगी, स्टेट गवर्नमेंट स्टेट टैक्स लगाती है। उसके बाद पेट्रोल और ज़्यादा महंगा हो जाता है। तो सेंटर टैक्स के अंदर बदलाव नहीं हुआ है। यहाँ पे तमिलनाडु ने अपना स्टेट टैक्स कम कर दिया है, अपना मतलब तीन रुपये पर लीटर घटा दिया। तो आप समझ सकते हो तीन रुपये पर लीटर घटाने का क्या मतलब है। इससे तो सरकार का जो स्टेट गवर्नमेंट है यानी तमिलनाडु का जो रेवेन्यू है वही कम होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये चीज़ें कुछ ना कुछ बोली गई हैं और ये चीज़ करी गई हैं जिससे मतलब आप कह सकते हो काफ़ी ये प्रेज वाली चीज़ें हैं, जो कि प्रेज वर्दी चीज़ें हैं जिनकी तारीफ़ करी गई है। जो भी ऑथर है इन्होंने यहाँ पर इसको तारीफ़ करते हुए ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। ओके, आई होप आप लोगों को ये आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। और आप सोच रहे होंगे कल वाले एडिटोरियल, हाँ यार एडिटोरियल मैं सोचता तो हूँ आज डिस्कस करूँगा, वीडियो इतना लंबा हो जाता है, चौवन मिनट का ये वीडियो हो चुका है, एक घंटे का ऑलरेडी हो चुका है, एक घंटे से ज़्यादा आप लोग फोकस कर भी नहीं पाओगे। तो आ, कोशिश करूंगा मैं फिर से। देखो होता क्या है ना, बहुत सारे दिन होते हैं जो एडिटोरियल इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, जब यहाँ पर इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं सारे तो हमें उसको डिस्कस करना ज़रूरी है, ठीक है। तो मतलब आपका दो ही आर्टिकल जो है वो बैकअप चल रहा है। एक तो नाइन इलेवन अटैक है, नाइन इलेवन अटैक के बारे में डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें बता चुका हूँ और कल भी आएगा। नाइन इलेवन अटैक अब हमेशा चर्चा में रहने वाला है, ठीक है, बहुत ज़्यादा चर्चा में रहने वाला है, तो कल ही हम लोग इसका डिस्कशन कर लेंगे, डोंट वरी।
परेशान बिल्कुल नहीं होना है, वो चीज़ें मुझ पे छोड़नी है। आप वीडियो देखो, इतना जितना यहाँ पर आप पढ़ चुके हैं आप इतना वीडियो देखो, आपका जितना भी मतलब दो दो आर्टिकल है, मोस्टली दो आर्टिकल का बैकअप बैक चल रहा है, ठीक है। बैकलॉग यहाँ पर उसको कंप्लीट करना है हम लोग को, दो आर्टिकल पेंडिंग चल रहे हैं, वो पूरे हो जाएंगे, ठीक है। दो आर्टिकल की टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है। और अपना जो भी काम करो करते रहो, इस वीडियो को देखो और साथ ही साथ जो भी नोट्स बनाने हैं बनाते रहो। नोट्स वगैरह सारी चीज़ें मैं अपने प्रोवाइड करवा दी हैं। मिलते हैं आप लोग उस नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।